हेलो दोस्तों, आपका स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल जिसका नाम है Study with Rudra। अगर आप मेरा चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर दीजिएगा चैनल और बेल आइकन दबाना मत भूलिए, जिससे लेटेस्ट अपडेट वीडियो आपके पास जल्द से जल्द पहुंचे। दोस्तों, उनहत्तर हज़ार शिक्षक भर्ती, ये भर्ती काफ़ी विवादों में चल रही है और इसकी आज सुनवाई चार तारीख को आज सुनवाई होनी थी, दिन सोमवार। क्या हुआ उसके बारे में देखते हैं, फिर निष्कर्ष निकालेंगे कि आखिर क्या होना है भर्ती का। तो चलिए शुरू करते हैं। कोर्ट बैठक शुरू हुई, कोर्ट बैठ चुकी है, बहस शुरू हुई, कोर्ट रूम खचाखच भरा हुआ, जोरदार बहस शुरू हो गई है। परिहार सर की बहस पूरी हुई, एलपी मिश्रा जी ने शुरू किया। अगर खेल के नियम के खेल के नियम बीच में ही बदले जा सकते हैं तो खिलाड़ी को अनुभव के आधार पर रन यानी भारांक जो शिक्षा मित्रों को दिया जा रहा है भी नहीं दिया जा सकता। परिहार सर अपना पक्ष रखते हुए बहस लगातार जारी रखे हैं। गणेश सर भी मौजूद हैं। उपेंद्र मिश्रा साहब की धुरंधर बहस शुरू। कोर्ट रूम में केवल उपेंद्र मिश्रा जी की आवाज़ गूंज रही है। कोर्ट रूम में उपेंद्र मिश्रा जी की आवाज़ गूंज गूंज रही है। कोर्ट को पूरी तरह से अपने आर्गूमेंट से संतुष्ट करते हुए एडवोकेट उपेंद्र मिश्रा जी, रिजवान अंसारी के फायर ब्रांड उपेंद्र मिश्रा जी बोले, सरकार साठ पैंसठ तो क्या अब एक प्रतिशत पासिंग नहीं लगा सकती? जो लगानी थी पहले लगाते, अब कोई रूल नहीं पासिंग लगाने का। इनका कहने का आशय यह था कि दिल्ली और केंद्र सरकार में जो वैकेंसी होती है उनके कट ऑफ जो होती है, मेरिट वेरिट फिर बाद में बनाई जाती है रिजल्ट निकलने के बाद, ठीक है। राजनीतिक लाभ लेने के लिए नियमों से छेड़छाड़ कर भर्ती फंसाने का प्रयास ना करें, ठीक है। कोर्ट में अभी बहस जारी है, कोर्ट उठ चुकी है। बहस होने के बाद कोर्ट चार बजे उठ जाती है। लेकिन यहाँ पे एक बात है दोस्तों, इन्हें जो कोर्ट से जो टाइम मिलता है वो दो पंद्रह का मिलता है, दो पंद्रह पी एम, और चार बजे कोर्ट समाप्त हो जाती है, बंद हो जाती है। अगर टाइम सुबह का मिले तो पूरा दिन लगातार कोई बहस होगी, कोई ना कोई निर्णय सामने आ जाएगा, ठीक है। आचार संहिता लगने वाली है, अगर एक बार गए तो वैकेंसी फंस जाएंगी, ठीक है। अब देखना यह है कि क्या होता है। कल तारीख दी गई है, टाइम वही दो पंद्रह का दिया गया है, चार बजे कोर्ट उठ जाएगी। अब इतने से टाइम में क्या होता है, ठीक है। एक घंटा पैंतालीस मिनट का टाइम सिर्फ कोर्ट में बहस होती है, दो पक्षों की बहस होती है। काफ़ी कम समय है, अगर सुबह अगर डेट मिले तो पूरी एक बेंच एक दिन बहस में कुछ ना कुछ निर्णय निकल आएगा। फिलहाल आज कुछ भी निर्णय नहीं आ पाया है। ये बहुत ही दुर्भाग्यपूर्ण बात है। विद्यार्थियों ने मेहनत की है, एग्ज़ाम पास किए हैं और कट ऑफ और अंकों को लेकर वो फंसे हुए हैं, उनकी भर्तियां नहीं हो पा रही। ऐसे ही अड़सठ हज़ार पाँच सौ की भर्तियां थी, कट ऑफ कट ऑफ में बदलाव अचानक, फिर यही बवाल चलता रहा, उसमें भी लगभग सत्ताईस हज़ार वैकेंसियाँ फंसी हुई हैं और इसमें तो पूरी उनहत्तर हज़ार। क्या निर्णय निकलेगा देखने वाली बात है। कोर्ट कब इसका फैसला देगा, कल देगा या आने वाले समय में कुछ दिनों में लेगा या इलेक्शन होने के बाद देगा। इसमें राजनीतिक फ़ायदा पार्टियां उठाएंगी, अब देखना है क्या होगा। दोस्तों अपनी कमेंट राय ज़रूर रखिएगा वीडियो कमेंट वीडियो कमेंट में। और जय हिंद, जय भारत।